हाय एवरीवन, आप सभी को हमारे चैनल पर फिर से एक बार स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो पर हम बात करने वाला है, अगर आप bank of india ka csp लेना चाहते हैं तो इस वीडियो पर जो है फ्रेंड्स मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि bank of india ka csp किस तरीके से online registration करना है और आपको किस तरीके से मिलेंगे और इसका जो अमाउंट कितना आएंगे आपको csp लेने का टाइम, ठीक है। सो फुल डिटेल्स मैं अभी आप लोगों को देने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक देख लेना, तभी आप लोगों को समझ में आ जाएंगे, ठीक है। सो इसमें जो है फ्रेंड्स मैं घुमा फिरा के कुछ भी नहीं बताऊंगा, क्योंकि जो, अ, मैं जिस तरीके से csp ले चुका हूँ उसी टॉपिक पर यहाँ पर बात करूंगा, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं दो टॉपिक को फॉलो किया, किया था, एक है सी, अ, online registration करके और दूसरा है ऑफलाइन तरीके से, ठीक है। सो ऑफलाइन तरीके से कैसे किया था और ऑनलाइन तरीके से किस तरीके से आपको apply करना होगा, फुल डिटेल्स मैं अभी आप लोग को देने वाला हूँ। सो वीडियो को फ्रेंड्स इन तक देख लेना। वीडियो शुरू करने से पहले आपका भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है इलियास और आप देख रहे हैं Eliyas Company. सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आ चुका है सो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस चैनल पर जो है फ्रेंड्स हमेशा आप लोगों को हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए मिलेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे कि ऑनलाइन तरीके से आप लोगों को कैसे registration करना होगा और उसका बाद हम बात करेंगे कि ऑफलाइन तरीके से आप लोगों को किस तरीके से registration करना होगा, ठीक है। तो फुल डिटेल्स जानने के लिए प्लीज प्लीज वीडियो को एंड तक देख लेना। सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले जो है फ्रेंड्स आप लोगों को इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर आ जाना है और उसमें आप लोगों को एक लिंक मिल जाएंगे। उस लिंक पर आप लोग जैसे क्लिक करेंगे सो डायरेक्टली इस वाला पेज पर आ जाएंगे, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स लिखा हुआ है यहाँ पर csp online registration. सो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स फुल फॉर्म यहाँ पर आ चुका है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर अगर फॉर्म को फिलअप करके यहाँ पर सो उसका बाद जो है फ्रेंड्स आपका साथ कॉन्टेक्ट होगा और नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स आप लोगों को 10 से 12 दिन का अंदर आपका जो है फ्रेंड्स csp आईडी आ जाएंगे, ठीक है। सो अभी देखिए फ्रेंड्स मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि मेरा csp किस तरीके से, मतलब मुझे किस तरीके से bank of india ka csp मिल चुका है, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैं शॉर्टली यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। सो यहाँ पर जैसे मैं क्लिक किया है फ्रेंड्स, इसका बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए bank of india का जो csp है फ्रेंड्स वो उसका, अ, जो लॉगिन का सिस्टम है वो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पर मेरा जो, अ, आईडी है वो डाल के, सॉरी, अगर मैं यहाँ पर अगर मेरा आईडी को डाल देता हूँ, उसका बाद जो है फ्रेंड्स पासवर्ड और यहाँ पर कैप्चर डाल के लॉगिन करना है, ठीक है। सो उसका बाद जो है फ्रेंड्स फाइनली मे, मेरा यहाँ पर csp लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। सो मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप लोगों को ऑनलाइन तरीके से registration करना है, ठीक है। सो उसका बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ऑफलाइन तरीके किस तरीके से आपको registration करना है। सो जैसे आप यहाँ पर, अ, लिंक पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, उसका बाद जो है फ्रेंड्स इस वाला पेज पर आ जाएंगे, ठीक है। सो ऐसे आने का बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है csp online registration. So simple से आपको इस फॉर्म को भरना होगा। उसका पहले मैं बात करूं कि फ्रेंड्स अगर आपका पास इस प्रकार का ऑप्शन नहीं आते तो यहाँ पर देखिए मैं जैसे होम पर क्लिक कर चुका हूँ।
सो होम पर क्लिक करने का बाद जो है फ्रेंड्स आपका सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है, ऐसा भी आ सकता है आपका सामने। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो online रजिस्टर का ऑप्शन है, सो इसमें क्लिक करना है, ठीक है। सो अगर आप लोग इसका इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते फ्रेंड्स, तो स्क्रॉल डाउन करने का बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर भी लिखा हुआ है ग्राहक सेवा केंद्र अप्लाई टुडे, ठीक है। सो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएंगे। सो सिंपल से आपको online रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स उसका बाद आपका सामने फिर से इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएंगे। सो इसमें जो है फ्रेंड्स सिंपल सा ऑप्शन है, यहाँ पर आप लोग को जस्ट यहाँ पर फाइव मिनट का अंदर भर देना चाहिए, ठीक है। सो मतलब जल्दी से हो जाएंगे यहाँ पर। सो सबसे ऊपर देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फुल नेम भरना है। सो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर ऑलरेडी भर चुका हूँ, सो इसके लिए मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाने वाला हूँ जस्ट, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए your full name, तो जस्ट आप लोगों को यहाँ पर नेम भरना है। उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर फादर नेम भर देना है। नेक्स्ट यहाँ पर आधार नंबर भरना है, जो भी आपका आधार नंबर है फ्रेंड्स वो यहाँ पर आप लोग आपको भर देना है। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको भर देना है। और ये जो मोबाइल नंबर है फ्रेंड्स वो आपका आधार कार्ड का साथ लिंक होना चाहिए, ठीक है, तभी आप लोगों को यहाँ पर भरना है। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको भरना है। नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स आपको आपका क्वालिफिकेशन यहाँ पर दे देना है, ठीक है। सो नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को सोशल कैटेगरी भर देना है और उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। सो नेक्स्ट यहाँ पर आर यू इन जॉब, मतलब आपका आप अगर जॉब कर रहा है तो आपको यहाँ पर यस या नो कर देना है, ठीक है। सो मतलब आपका हिसाब से कर देना है। इसमें जो है फ्रेंड्स सिंपल सा है, आप लोग को जस्ट यहाँ पर आ, कुछ भी यहाँ पर आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, डायरेक्ट आप भर पाएंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मंथली इनकम आपका कितना है वो यहाँ पर भर देना है। और यहाँ पर जो है friends type of property for CSP outlet, ठीक है। सो ये आपको यहाँ पर देना है। आउटलेट मतलब आप लोगों को वो भी बताऊंगा कि आउटलेट का मतलब क्या है, ठीक है। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर cash deposit and cash receipt number, अगर आप लोग uh, आप अगर पहले से यहाँ पर रिसिप्ट को ले चुका है, मतलब ऑफ ऑफलाइन तरीके से अगर आप लोग बैंक में रिसिप्ट ले चुका है, मतलब कैश डिपॉजिट करके, सो आपको जो है फ्रेंड्स उस रिसिप्ट नंबर आपको यहाँ पर भरना होगा, ठीक है। अदरवाइज अगर आप लोग नहीं भर नहीं किया कि ऑफलाइन तरीके से नहीं किया तो आपको जो है फ्रेंड्स यहाँ पर रिसिप्ट नंबर देने का जरूरत नहीं है, ठीक है। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो फोटो का ऑप्शन है तो आपको जो है फ्रेंड्स जस्ट आपको यहाँ पर एक वन कॉपी फोटो को अपलोड कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको जो एड्रेस है उस एड्रेस को यहाँ पर भर देना है। सबसे ऊपर लिखा हुआ है विलेज और नीचे पंचायत एंड ब्लॉक, अगर आपका पंचायत नहीं है तो आप ब्लॉक लिख सकते हैं, ठीक है। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर पोस्ट का नेम यहाँ पर देना है आपको। नेक्स्ट आपको डिस्ट्रिक्ट नेम देना है, स्टेट नेम देना है। उसका बाद जो है फ्रेंड्स आपको पिन कोड देना है और फाइनली जो है फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पर आ, समझना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर तो लिखा हुआ है नेशनल बैंक का csp लेना चाहते हो तो आपको यहाँ पर उस बैंक का नेम टाइप करना है, ठीक है। सो आप प्राइवेट सेक्टर बैंक का csp लेना चाहते हैं तो सिंपल से आपको यहाँ पर आपका उस बैंक का नाम आपको friends Axis bank H D F C bank ऐसा कुछ जो प्राइवेट सेक्टर का बैंक हो उस बैंक का नाम आपको यहाँ पर भरना है और उसका बाद जो है फ्रेंड्स आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। सबमिट करने का बाद जो है फ्रेंड्स आपका साथ कांटेक्ट करेंगे और इस नंबर पर जो है फ्रेंड्स आप कांटेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। सो अभी आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूं कि यहाँ पर आउटलेट क्या है, ठीक है। सो यहाँ पर ability for opening and maintaining of CSP, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए आपका उम्र कितना होना चाहिए, यहाँ पर लिखा हुआ है 21 इयर्स होना चाहिए आपका। उसका बाद जो है फ्रेंड्स आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। मतलब आप लोगों को कुछ भी कंप्यूटर का काम थोड़ा जानना चाहिए, ठीक है। उसका जो है फ्रेंड्स आपको देखना चाहिए कि आपका एलिजिबिलिटी है या नहीं, ठीक है। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स रिक्वायरमेंट देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ है 250 टू 300 स्क्वायर फीट आउटलेट, ठीक है। सो मतलब आपका जो csp होगा फ्रेंड्स उसका जो स्क्वायर फीट है फ्रेंड्स वो 250 टू 300 होना चाहिए, ठीक है। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा हुआ वन काउंटर, वन लैपटॉप और डेस्कटॉप, और उसका बाद इंटरनेट कनेक्टिविटी होना चाहिए और इलेक्ट्रिसिटी होना चाहिए, ठीक है। तो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर कांटेक्ट यहाँ पर दे चुका है। अगर आप, आपको इससे भी ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इसमें कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है। सो इस तरीके से जो है फ्रेंड्स आप लोग online csp apply कर पाएंगे। सो इसमें जो है फ्रेंड्स आप लोग अगर यहाँ पर बैंक नेम चेंज कर देते तो आप लोग, आप लोगों का हिसाब से आपको बैंक सेलेक्ट कर लेना है। सो मैं, मैं यहाँ पर जो है फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर bank of india में पहले से यहाँ पर कर चुका था, ठीक है। सो उसका बाद जो है फ्रेंड्स मेरा यहाँ पर हो चुका है bank of india का csp. अभी जो है फ्रेंड्स bank of india का csp जो है फ्रेंड्स वो ज़्यादा लोगों को मिल रहा है। सो अगर आप लोग bank of india का csp लेने में इंटरेस्ट है तो आप लोग यहाँ पर apply कर पाएंगे, ठीक है। सो इसमें क्या है फ्रेंड्स आप लोग Zero balance account भी कर पाएंगे और saving account, current account, salary account, बहुत सारा कुछ अकाउंट आप लोग यहाँ पर कर पाएंगे। और ऐसा भी है फ्रेंड्स इसमें माइनर अकाउंट का भी फैसिलिटी आने वाला है, ठीक है। सो आपको जो है फ्रेंड्स bank of india का csp लेना बेहतर होगा। सो उसका बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को मैं अभी दिखाने वाला हूँ कि अगर आप लोग ऑफलाइन तरीके से करेंगे तो आप लोगों को किस तरीके से करना होगा, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये जो आप लोगों को पेज दिख रहा, दिख रहा है यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड करके रख चुका हूँ फॉर्म को। सो आपको जो है फ्रेंड्स इस फॉर्म को भरना है और उसका बाद जो है फ्रेंड्स आपको बैंक पर जाना है, ठीक है। सो इसके लिए जो है फ्रेंड्स मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, नेक्स्ट वीडियो पर भी मैं अपलोड कर सकता हूँ। अगर आप लोगों का रिक्वेस्ट होगा, अगर आप लोग कमेंट कर देते कि इस वीडियो चाहिए तो मैं ऑफलाइन तरीके से किस तरीके से आपको apply करना होगा, किस तरीके से आपको बैंक पर जाके बात करना होगा, फुल डिटेल्स दूंगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो फ्रेंड्स अगर आप लोग एक सब्सक्राइब कर देते तो हमें जो है फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिल जाता है और आपके लिए जो फ्रेंड्स हेल्पफुल वीडियो लाने में भी हम कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को आज खत्म कर देते हैं, तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद।